शहर के वार्ड संख्या एक में दो पक्षों में हुई पत्थरबाजी के बाद भारी पुलिस जाब्ता तैनात, डीएसपी मौके पर मौजूद। Churu शहर के वार्ड संख्या एक में शनिवार देर शाम दो पक्षों में हुई पत्थरबाजी की घटना के बाद मौके पर भारी पुलिस जाब्ता तैनात किया गया है। एसपी राजेश कुमार तनावपूर्ण माहौल पर नजर बनाए हुए हैं। यहाँ पुलिस की मौजूदगी के बीच अभी स्थिति नियंत्रण में है। कोतवाली थाना, सदर दूधवाखारा थाना, महिला थाना और रतननगर थाने का जाब्ता यहाँ तैनात किया गया है। डीएसपी राजेंद्र बुड़क मौके पर मौजूद हैं। पुलिस द्वारा मौके के वीडियो के आधार पर लोगों को चिन्हित किया जा रहा है। जानकारी के मुताबिक यह हालात उस वक्त बिगड़ गए जब एक सितंबर को निजी स्कूल संचालक के साथ एक नामजद युवक ने अपने साथियों के साथ मिलकर लाठियों से मारपीट कर डाली थी। शनिवार देर शाम यहाँ एक पक्ष ने दूसरे पक्ष के एक बाइक सवार लड़के से मारपीट कर डाली और उसकी बाइक तोड़ डाली। इस घटना के बाद दोनों पक्ष आमने सामने हो गए। दोनों तरफ से पत्थरबाजी हुई, जिससे मकानों के शीशे भी टूटे। सूचना के बाद मौके पर पुलिस पहुंची और चप्पे चप्पे पर भारी पुलिस जाब्ता तैनात किया गया। देर रात तक क्षेत्र में पुलिस मौजूद रही। पुलिस के द्वारा दोनों पक्षों को समझाइश भी की गई और सभी को अपने अपने घरों में रहने की हिदायत दी गई। बहरहाल हमले में घायल एक नाबालिग लड़के का जिला अस्पताल में इलाज जारी है और मौके पर शांति और कानून व्यवस्था के लिए पुलिस बल तैनात किया गया है।